हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका ठाकुर जी के चरण कमलों में। आज हम बनाना सीखेंगे वूलन कैप नए तरीके से, जिसके लिए हमें चाहिए वूल, सीजर और सुई धागा। सबसे पहले हम धागे को तीन इक्वल पोर्शंस में थ्रेड को डिवाइड कर लेंगे। अगर हमने 15 थ्रेड्स लिए तो उसका मतलब है पाँच पाँच तीन हिस्सों में आ जाएंगे। इस तरीके से ऊन को रेडी कर लिया है और इसके एक कॉर्नर पे मैंने गांठ लगा ली है और अब मैं इसको टेप की हेल्प से यहाँ पे चिपका दूंगी और अब हम इसको तीन हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे। फाइव फाइव, हमने ये तीन हिस्से बनाए। अब हम इन तीन हिस्सों से एक चोटी बनाएंगे।
श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी।
ये देखिए हमारी चोटी बनके रेडी हो गई है। अब हम इसके कॉर्नर्स को थ्रेड से बांध देंगे, इस तरीके से बांध देंगे। ये हमने बांध दिया। अब हम एक्स्ट्रा कट कर देंगे और इसमें भी जो हमारे पास एक्स्ट्रा है हम इसको कट कर देंगे। ये और अब बनाएंगे पगड़ी। ये देखिए अब चोटी हमारी बनके रेडी है। अब हम इसको सुई धागे से सिलेंगे। उसके लिए पहले हम इसको उंगलियों पे अपने ठाकुर जी के साइज़ के हिसाब से सेट कर लेंगे। पहले हम इसको बांध देंगे और सेम कलर से ही आप इसको बांधिए ताकि फिनिशिंग अच्छी से नज़र आए। ये देखिए मैंने इसको सेम कलर से यहाँ पे नॉक कर दिया है। ये अब उसके बाद हम पूरी पगड़ी को उंगलियों के ऊपर एक शेप में रेडी कर लेंगे। ये देखिए ऐसे एक बार आप ऐसे लेके गए, फिर ऐसे, फिर ऐसे, और लास्ट में हमने इसको इसके अंदर कर दिया। अब हम इस सारी पगड़ी को सुई से स्टिच कर देंगे ताकि ये खुले नहीं। इस तरीके से आप इसके हर कॉर्नर को आपस में सिल दीजिए और सेम कलर से ही सिलें ताकि सिला हुआ अच्छा लगे। और ये आप किसी भी साइज़ में बना सकते हैं। आप पहले अपने ठाकुर जी का इंची टेप से मेजरमेंट ले लीजिए और उसके बाद फिर आप अपनी फिंगर्स पे उसके हिसाब से इसको बनाइए। ये मेरे छः नंबर के ठाकुर जी हैं, मैं उनके लिए बना रही हूँ। ये देखिए, ये मैंने सिल दिया है, तकरीबन इसका हर कॉर्नर कवर हो गया है। ये देखिए, और हमारी पगड़ी भी बनके तैयार हो चुकी है। अब मैं इसको धागे को कट कर दूँगी। ये हमने इसको यहाँ पे ख़त्म किया और धागा काट दिया। और अब हम देखते हैं कि ठाकुर जी पे पहनाने के बाद ये पगड़ी कैसी लगती है। ये देखिए, ये पगड़ी मैंने पहना दी। और अब इसके ऊपर हम ये जो अटैचमेंट्स अभी मैंने बनानी सिखाई थी, ये वो वाली हैं। अब हम इसमें पहले लगाएंगे मोरपंख। ये लगाया हमने मोरपंख और फिर लगाई ये अटैचमेंट जो मैंने अभी लास्ट वीडियो में बनाई थी। ये, ये देखिए, और ये पगड़ी कितनी डेकोरेटिव हो गई, ये देखिए। और यही मैंने छोटे वालों को भी पहनाई हुई है। इसमें मैंने ये पीछे छोड़ रखा है, आप चाहो तो जैसे ये पगड़ी बनाई है इसमें भी छोड़ सकते हो। और ये जो अटैचमेंट्स हैं, ये देखिए, ठाकुर जी को भी पहनाई हुई है। ये अटैचमेंट्स भी सब घर पे बनी हुई है। ये देखिए, ये बटन की बनाई हुई है और ये मैंने पैच से बनाई है।
अब यही अटैचमेंट्स मैंने राधा जी की चोटी में भी लगा रखे हैं। ये देखिए आप, ऊपर से नीचे तक मैंने ये राधा जी की चोटी में भी यही अटैचमेंट्स लगाई हुई है। तो इन अटैचमेंट्स को आप मल्टीपर्पज़ यूज़ कर सकते हो। जो मार्केट से अटैचमेंट्स हम लाते हैं, वो पगड़ी की अटैचमेंट पगड़ी पे ही लगेंगी और बालों की अटैचमेंट बालों पे ही लगती है। लेकिन जो हमने घर पे बनाई है, ये अटैचमेंट्स आप मल्टीपर्पज़ यूज़ कर सकते हो। तो आप देख ही सकते हो। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। आशा करती हूँ आपको मेरा ये आइडिया पसंद आया होगा। फिर मिलते हैं नई उमंग, नए उत्साह और नए विचारों के साथ। ठाकुर जी सब पर अपनी कृपा बनाए रखें। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।
श्रीकृष्ण गोविन्द हरे मुरारी हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्रीकृष्ण गोविन्द। हरे मुरारी।